आज हम लोग बात करने वाले है सिपला के बारे में 807 में चल रहा है ये श्रॉक 16 पॉइंट का गिरावट रहा है और 2% का बहुत ही ज़ादा गिरावट रहा है एक बात बताना चाहता हूँ सिपला में बहुत लोग पूछ रहे थे सिपला कब नीचे के दरब गिरेगा और हम लोग इन्वेस्ट कर पाएंगे तो अभी ये मौका है इधर इन्वेस्ट करने का मैं आपको बताने वाला कुछ लेवल जहां पर आप इन्वेस्ट करके बहुत ही सेफली आप काम कर सकते हैं और बहुत ही कम स्टॉप लोग के साथ बड़ा बड़ा टारगेट ले सकते हैं तो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में और एक बात अगर मैकसिमुम का चार्ट देखे तो सिपला जैसे स्टॉक बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है और आप इसमें लॉंग टर्म में इन्वेस्ट कर सकते हैं हम लोग कहां किये थे पहले वाले वीडियो में 709 में इन् जब यह 850 को एच्छीव किया उसके बास से देखिए फॉल आ गया था यह अगर एनलिसिस पसंद आता है तो सब्सक्राइब के बिल आइकन बजा कर रखो एनलिसिस आपको मिलते रहेंगे और ऐसे एनलिसिस में देते रहता हूँ एक बात बताना चाहते हो आप कब खरित प होएंगे तो आपको बता होगा तो मैं 709 में जब यह बाइय करने के लिए बोल भुला था मैं 2 लेवल बता है ता था दो लेवल कॉन सा कॉन सा 743 और एक बता है से 160 i887 ऐसीट यह दोनों लेवल बताया था मेंने जितने याद है यह यह दोनों लेवल यह हो गयते जिसके ब गया यह Cross करने के बाद यह है 802 मैं किई 802 के ऊपर खरीदिक लिए बोला देखे हम लोगर टर्डिवी बहुत कीश कर थू मैं यह थै कि यह है 802 कि इतना important हृ तो मैं जूम आउट करता हूँ अगर आप देखेंगे तो आप समझ में आजाएगा आप 802 क्यों important है यह है 802 अगर आप एक चीज़ देखेंगे यह जो बड़ा rally था इसको यह cross नहीं कर पाया नीचे के दरफ आया फिर से कोशिश किया था फिर से नीचे के दरफ आया था फिर से इसको breakout किया जरूर लेकिन नीचे के दरफ आ गया फिर से यह कोशिश किया था नीचे तक चला गया उसके बाद यह नीचे के दरफ आ रहा है तो अभी जब यह नीचे के दरफ आ रहा है 802 इतना अच्छा रेजिस्टेंस हुआ करता था तो हम लोग क्या करेंगे हम लोग इतर सपोर्ट भी देखेंगे 802 में हम लोग खरीज सकते हैं ऐसे कि मैंने खरीद भी ल आएगा यह फिर नीचे आएगा इसके कोई मतलब भी निचे आता है तो मैं जादा से जादा इन्वेस्ट करता हूँ ऐसे कौन करता हो देखिए 802 में मैंने खरीद आ है उसके बाद मैं कब खरीद दूगा तो मैं 786 के आसपास खरीद दूगा फिर कब खरीद दूगा 743 के जो पहले यह रेजिस्टेंस हुआ करते थे उसमें मैं खरीदने वाला हूँ क्यों खरीदने वाला हूँ देखिए सिप्ला जैसे स्टॉक कभी-कभी नीचे के दरफ आती है मैं जब 709 में वीडियो बनाया था आपको याद होगा जब मैं 709 में वीडियो बनाया था मैंने बताया था कभी-कभी सिप्ला जैसे स्टॉक में इतना बड़ा गिरावाट होता है और तब हम लोगों को खरीदना चाहिए जिससे बहुत ही तीसरी के साथ जाएगा और उसके बाद फर्स्ट टार्गेट तो यह अचीव हो गया था और सेकिंड टार्गेट भी कुछ दिनो जरूर है इसमें कोई भी बुलिश क्रॉसोवर या फिर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन सिप्ला एक फंडमेटरी स्टॉंग शियर है इसलिए जब यह नीचे जाएगा मैं खरीत रहूंगा 802 में मैंने जादा क्यों नहीं खरीद है क्योंकि 802 जरूर सपोर्ट पर अब है आपके पाथ कितने पैसा है कितना आप लगा पाएंगे उतना ही आप लगाना चाहिए ज्यादा लगाना नहीं चाहिए 46 में चल रहा है अभी यह बहुत ही नीचे ट्वेड होतार नजब आ रहा है अभी इस ऊपर के तरफ जाएगा तो बहुत ही अच्छा रैली बूलिषय सेग्टर यह बहुत भाग चुका याद रखना आई टी सेख्टर बहुत भाग चुका है इसमें थोड़ा सा秒 कणुन पेंड़िंग है नहीं तो Streamline को हुआ इस चाहिए तो आप चाहिए तो सब multiplier करें और इस वीडियो को बजा दीचे और इस वीडियो को जरूर लाइक करें